Hello everyone, this is Avinash Mishra and you are watching my gardening YouTube channel wow gardening. दोस्तों आज आपके सामने आप ये जो प्लांट देख पा रहे हैं इसको golden cypress के नाम से जाना जाता है या आप इसे lemon cypress के नाम से भी जानते हैं। जनरली देखा जाए तो आप अगर नर्सरियों में जाते हैं इसे परचेज़ करने के लिए तो आपको ईज़िली ये दिख जाता है। अगर आप इसे golden cypress के नाम से बोलेंगे तो ये आपको ईज़िली मिल जाएगा। तो आज मैं दोस्तों आपको इसलिए इसकी वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि ये काफ़ी दिन से मेरे पास रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप golden cypress के ऊपर वीडियो बनाइए। तो आज मैं इसके लिए आपके लिए आज ये वीडियो बना रहा हूँ। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी, तो वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो मेरा प्लांट है दोस्तों, ये मैंने जो है पाँच इंच के गमले पर अभी लगाया हुआ है। छोटा सा प्लांट है इसलिए मैं बहुत ज़्यादा बड़ा साइज़ का पॉट नहीं लिया हूँ। तो मेरे पास ये प्लास्टिक का पॉट है और ये बता दूँ कि प्लास्टिक के पॉट में मैंने इसे लगाया है, उसकी भी मैं केयर बताऊँगा कैसे। और आप देख पा रहे हैं ये मेरा वन एंड हाफ़ ईयर पुराना प्लांट है, बहुत ज़्यादा मैच्योर नहीं हुआ है, अब ये दो फुट का ही हुआ है। तो इसकी हाइट इसके जो एज के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छे तरीके से इसकी ग्रोथ चल रही है। और ये पॉसिबल कैसे हुआ है, क्या-क्या इसमें चीज़ें करनी है, क्या नहीं करनी है, तो वीडियो को ज़रूर आप अच्छी तरीके से वॉच कीजिएगा, तभी समझ में आएगा। तो देखिए एक चीज़ इसमें जो है मेन डिफरेंस होता है, जब लोग इसे परचेज़ करने जाते हैं तो समटाइम्स वो दूसरा प्लांट परचेज़ करके ले आते हैं धोखे से। देखिए मेरे बगल से जो है ये जूनिप्रस का प्लांट लगा हुआ है, वेरीगेटेड जूनिप्रस है, इसमें येलो साइड पेजेस पे निकल के आते हैं। तो ये दोस्तों जूनिप्रस कहलाता है और ये golden cypress कहलाता है। तो आप ये ज़रूर ध्यान रख लीजिएगा जब भी अगर आप लेने जाएँ। तो ये जो थोड़ा सा होता है, आप जब इसे टच करोगे तो थोड़ा सा इसमें थ्रोन जैसा आपको फील होगा, थोड़ा सा कांटे जैसे लगेंगे, बट ये बिल्कुल एकदम सॉफ्ट होता है छूने में। तो ये इसका सबसे ज़्यादा डिफरेंस है। और इसमें जो है आपको कलर एकदम डार्क ग्रीन मिलेगा, इसमें आप लाइट ग्रीन जैसा कि देख पा रहे हैं। तो ये जो साइड से है दोस्तों, ये थोड़ा सा और ये येलो सा कलर इसका रहता है। और अगर आप बोलो इसे गोल्डन तो वो भी बिल्कुल सही, क्योंकि इसका नाम इसीलिए दोस्तों golden cypress रखा गया है कि ये थोड़ा सा गोल्डन टच लुक देता है। अब ये इसका जो कलर्स होता है ये आ, कैसे बनता है ये भी मैं आपको बताऊंगा लास्ट में। तो सबसे पहले हम बात कर लें दोस्तों इसकी लाइटिंग कंडीशन की, जो सबसे इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है किसी भी प्लांट को ग्रो करने के लिए। तो ये जो प्लांट है दोस्तों, इसको बेसिकली ऐसी जगह पे आप प्लेस कीजिए जहाँ पे मॉर्निंग की सनलाइट इसे मिले, ना ज़्यादा तेज़ वाली और ना ज़्यादा धीमी। जो सुबह की मॉर्निंग की सनलाइट होती है काफ़ी सॉफ्ट होती है और प्लांट को काफ़ी अच्छी लगती है और काफ़ी अच्छी तरीके से इसको एक्सेप्ट भी करते हैं। अगर आप कंपेरेटिवली देखेंगे कि जो दोपहर टाइम की जो धूप होती है वो काफ़ी तेज़ होती है, तो प्लांट उससे कई बार क्या होता है बर्निंग की प्रॉब्लम आने लगती है, आउटसाइड एज जो रहते हैं वो ब्राउन होने लगते हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखिए कि ऐसी जगह से प्लेस कीजिए जहाँ सुबह की सनलाइट इसे प्रॉपर मिल रही है तीन से चार घंटे की, तो काफ़ी अच्छी तरीके से इसको एक्सेप्ट करेगा और ग्रो भी करेगा।
अब जैसा कि मैंने यहाँ पे इसे प्लेस किया हुआ है तो सुबह की सनलाइट दोस्तों काफ़ी अच्छी तरीके से इसमें लगती है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रही हैं थूजा का भी प्लांट है, तो यहाँ पे काफ़ी दोस्तों अभी का भी टाइम में देखिए मैं काफ़ी से बारह एक बजे तक अभी वीडियो शूट कर रहा हूँ आपके लिए, तो कितनी ज़्यादा तेज़ धूप होती है। पर इस समय आप यहाँ पर देख रहे हैं यहाँ का एटमॉस्फेयर कितना ठंडा है, बट इसे ब्राइट लाइट तो अभी भी मिल रही है। तो ऐसा ही कुछ कंडीशन आप भी अपने जहाँ पर प्लांट रखें उसको भी ऐसा एटमॉस्फेयर प्रोवाइड कीजिए तो काफ़ी अच्छे तरीके से उसकी ग्रोथ होती रहेगी। और अभी जो आप ये कलर देख पा रहे हैं दोस्तों, ये साइड से जो ये थोड़ा सा गोल्डन दिखते हैं, ये सिर्फ लाइट के कारण ही होते हैं। तो अगर इसको आप ऐसी सेमी शेड एरिया में रखे हो तो वहाँ पे आपको ऐसा कलर देखने के लिए नहीं मिलेगा। जैसा इसका आप अंदर से कलर देख सकते हो डार्क ग्रीन, ये कुछ ऐसा हो जाएगा। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। दूसरी मैं बात करूँ दोस्तों इसकी जो आप वाटरिंग है, वाटरिंग कैसे करनी है आपको इस प्लांट में रखनी है। तो अभी जैसे विंटर्स का टाइम चल रहा है तो अभी इसमें मैं तीन दिन के गैप में पानी देता हूँ तो काफ़ी अच्छे तरीके से चल जाता है। पर जब भी मैं इसको तीन दिन के बाद पानी देता हूँ अच्छी तरीके से इसे कंप्लीट वाटरिंग करता हूँ ताकि ये तीन दिन तक अच्छी तरीके से सर्वाइव करता रहे। तो आप देख पा रहे होंगे इसकी जो टॉप सरफेस है, अगर आपको यहाँ पे दिख रही होगी सॉइल की, तो ऐसी है दोस्तों कि हमेशा थोड़ा सा नम रहती है, हमेशा इसमें मॉइस्चर अवेलेबल रहनी चाहिए। इस प्लांट का थोड़ा सा मॉइस्चर हल्की, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्की अगर इसमें मॉइस्चर रहेगी तो अच्छी तरीके से ग्रो करता रहता है। और एक बात का आप और याद रखिएगा, एकदम ड्राई मत होने दीजिएगा इसको किसी भी तरह। तो आप ऐसे इसमें बनाइए कि ज़्यादा सॉगी भी ना हो ये वाटरिंग से, और क्योंकि पानी अगर खड़ा रहेगा तो ये प्लांट बहुत ही जल्दी से दोस्तों अपनी लीफ गिराने लगता है। जैसे कि ये देख पा रहे हैं पूरा लीफी प्लांट है, तो आप इस बात का थोड़ा सा ख्याल रखिएगा तो प्लांट आपका बहुत ही अच्छे तरीके से चलता रहेगा। कोई भी मौसम हो दोस्तों, अब जैसा कि समर्स आ रहे हैं तो समर्स में तो आपको जो है इसे हर रोज़ वाटरिंग करनी पड़ती है। तो आप उस के, अपने कंडीशन या वेदर के हिसाब से आप अपने प्लांट को जब लगाने लग जाओगे, केयर करने लग जाओगे, तो खुद ही आपको एक नोइंग आता है अंदर से कि आपको उसकी केयर कैसे करनी है। बट इस बात का हमेशा याद रखिएगा हर प्लांट में कि ओवर वाटरिंग भी किसी भी तरह कोई भी प्लांट को पसंद नहीं होती है, जितनी उसकी रिक्वायरमेंट है उतनी ही आप इसमें वाटरिंग कीजिए। नेक्स्ट मैं बात करूँगा दोस्तों इसकी जो फर्टिलाइजेशन है वो कैसे करनी है। तो अभी विंटर का टाइम है, मैं आपको बताता हूँ कि लिक्विड फर्टिलाइज़र प्रोवाइड कराइए अपने प्लांट्स को। जैसे मैं माइक्रोन्यूट्रिएंट्स बोलता हूँ डालने के लिए, तो आप इसमें वो ऐड कर सकते हैं। आपको ग्रैनुअल बेस भी मिल जाता है या आप लिक्विड बना के डाल सकते हैं, दोनों ही ईजिली आपको, आप ऑर्गेनिकली भी बना के डाल सकते हैं। मेरी वीडियोस के ऊपर आप देखिएगा मस्टर्ड केक की फर्टिलाइज़र कैसे बनाते हैं लिक्विडली। या आप दोस्तों सबसे अच्छी मैं आपको बता देता हूँ जो काउडंग कंपोस्ट होती है, जिसे कंपोस्ट ही बोलते हैं, वो आ, बनाना मैं आपको बताया हूँ कि कैसे आप घर पे उसे बना सकते हैं और उसे आप लिक्विडली बना के प्रोवाइड करेंगे तो प्लांट काफ़ी जल्दी और अच्छे से एक्सेप्ट करता है उसे, और प्लांट में आपको विजिबल रिजल्ट, विजिबल ग्रोथ देखने के लिए मिलेगी। क्योंकि आप देखोगे कि ये जो golden cypress है पूरा लीफी प्लांट है, तो इसमें जो दोस्तों होती है सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट नाइट्रोजन की होती है, उसमें भर भर के नाइट्रोजन होता है, तो आप उसका यूज़ करिए तो आपके जो कलर है वो काफ़ी प्यारा ग्रीन सा निकल के आएगा और इसमें ऐसे जो पैचेस बनते हैं अलग-अलग वो आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो आप ऐसा ज़रूर कीजिए, फिर आप मुझे रिजल्ट बताइएगा। नेक्स्ट मैं बात करूंगा दोस्तों इसकी सॉइल कैसे रेडी करनी है। अब देखिए सॉइल मिक्सचर के मैं बता देता हूँ, आप अभी भी आप देख रहे होंगे कि मैं अगर अपनी फिंगर से इसको थोड़ा सा ऐसे हिलाऊंगा तो देखिए यहाँ पे आपको कितना ज़्यादा ये ये देखिए कितनी पोरस सॉइल है, एकदम भुरभुरी सी। तो आप इसमें क्या कीजिएगा कि आप इसमें फिफ्टी परसेंट जो नॉर्मल गार्डन सॉइल है, अगर आपके पास ब्लैक सॉइल मिल जाती है तो उससे अच्छी कोई बात ही नहीं हो सकती। आप उसमें थर्टी परसेंट के करीब जो है या ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव परसेंट आप उसमें सैंड ऐड कीजिएगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट आप उसमें कंपोस्ट ऐड कीजिएगा। कंपोस्ट आप वर्मी कंपोस्ट या काउडंग कंपोस्ट दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, आपको जो मिल जाए वो यूज़ कीजिएगा। तो आप ये तीनों को मिक्सचर बना के अगर लगाएंगे तो आपका प्लांट बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रो करेगा। एक बात का ज़रूर याद रखिएगा कि ड्रेनेज होल आपका कैसा है। अगर ड्रेनेज होल से अगर पानी नहीं निकल रहा है तो आप वो मेक श्योर ज़रूर कर लीजिएगा कि अगर आपका पानी रुकेगा तो प्लांट्स आपका जल्दी से ख़राब होने के चांसेस रह जाएंगे। तो आप अगर अभी भी पानी आपका ड्रेन आउट नहीं होता है किसी भी तरह के पॉट से, तो आप उसमें दोस्तों ये एक चीज़ का पहले जो है इसका मिट्टी निकाल के ड्रेनेज अच्छे से इसका ड्रेनेज सिस्टम बनाइए, फिर अपने प्लांट को शिफ्ट कीजिए। अब जैसा कि आप देख रहे होंगे कि मेरा प्लास्टिक का पॉट है तो ज़्यादा केयर करनी पड़ जाती है। तो मैं आपको बता दूं कि ये ऐसे प्लांट में मैंने इसे लगाया हुआ है कि ये जो पूरा दिन जो है धूप में नहीं रहता है और जो अच्छी तरीके से ये मॉइस्चर भी होल्ड करता है, क्योंकि प्लास्टिक के पॉट्स तो उस समय ज़्यादा परेशानी करते हैं जब आप जैसे रैनी सीज़न चल रहा है उसमें हमेशा पानी होल्ड रहता है। विंटर्स के टाइम में जल्दी पानी आपका नहीं सोख पाता है अगर आपका कोई प्लांट है उसको कम रिक्वायरमेंट है। पर ये आ, जो समर्स का टाइम होता है उसमें काफ़ी अच्छे तरीके से आ, आ, ये प्लांट्स में वर्क करता है। वो कैसे, क्योंकि मैं अपने अकॉर्डिंगली बता रहा हूँ आपको कि जो इसमें पानी काफ़ी देर तक रह जाता है तो आपको बार बार पानी डालने की प्रॉब्लम नहीं होती। बट अगर आप देखोगे तो इसमें थोड़ा सा गर्मी ज़्यादा तरीके से दोस्तों ये कैप्चर करके रखता है, इससे जो है इसमें गर्मी बाहर नहीं निकल पाती। अगर आप कंपेयर करोगे टेराकोटा या सीमेंट के पॉट से तो उसमें जल्दी से एरिएशन बना रहता है। तो आप देखो ओवरऑल अगर आप एक्सपर्ट गार्डनर हो या आप काफ़ी दिनों से गार्डनिंग कर रहे हो तो आप किसी भी तरीके के पॉट्स पे लगा लोगे, प्लांट्स आपका ख़राब नहीं होगा। बाकी जो केयर रहती है मैं आपको बता ही देता हूँ और बता ही रहा हूँ, आप जो है उसी तरह अगर केयर करते रहेंगे, फॉलोअप करते रहेंगे तो आपका प्लांट भी बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रो करता रहेगा। तो अभी देखिए जब से मैंने इसे शिफ्ट किया है तब से मैंने इसको एक ही बार लिक्विड फर्टिलाइज़र दिया है। बाकी मैंने इसको कंपोस्ट जैसे मैंने आपको बताया था वैसे इसको दे दिया है। तो उसके बाद कितनी अच्छी तरीके से इसकी ग्रो हो रही है। और यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि डबल ये ग्रोथ ऊपर से निकल रही है स्ट्रिंग्स इसकी, जो आप ये देख पा रहे होंगे। तो ये मैंने ऐसा ही प्लांट चूज़ किया था जिसमें ये डबल निकल रही है। मैं इसको अगर ऊपर से ऐसे ज्वाइन भी करता जाऊँ किसी रोप के हेल्प से तो ये काफ़ी अच्छा तरीके से एक स्ट्रक्चर बनाता जाएगा ऐसे एरो के शेप में, तो वो काफ़ी अच्छा इसमें देखने के लिए लगता है। अगर मैं बात करूँ इस प्लांट में प्रूनिंग की तो आप लाइट प्रूनिंग कर सकते हैं शेप देने के लिए, जैसे कई बार डी शेप जाता है प्लांट, पर आप इसकी हार्ड प्रूनिंग किसी भी हाल पे नहीं कर सकते। हार्ड प्रूनिंग करेंगे तो आपका प्लांट जो है ख़राब हो जाएगा, डाई कंडीशन जाने लगेगा, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। और सबसे मेन बात दोस्तों, इस प्लांट को एरिएशन काफ़ी पसंद होती है। तो आप देख पा रहे होंगे कि मैंने यहाँ पे कुछ ब्रिक्स की हेल्प ली है और नीचे से देखिए कितना अच्छा एरिएशन है, जो ड्रेनेज का पानी होता है यहाँ से निकल जाता है। प्लस मैंने देखी, मैं आपको यहाँ बैक साइड से दिखा देता हूँ कि यहाँ पे भी देखिए दोस्तों कितना गैप रखा मैंने, करीबन यहाँ पर देखिए कितना गैप है। और इन प्लांट के भी बीच में काफ़ी गैप है, ये क्योंकि चारों तरफ से इनको स्पेस चाहिए होती है ग्रो करने के लिए।
तो इतनी आप स्पेस अगर इसे प्रोवाइड कराएंगे तो काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो करेगा, क्योंकि ये बैक साइड से भी उतना ही ग्रो करता है, फ्रंट से भी, लेफ्ट एंड राइट से भी। तो थोड़ा उसको आप अगर स्पेस देंगे तो वो अच्छे तरीके से ग्रो करेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। जनरली अगर आप आपस में आप प्लांट रखे हो तो अगर स्पेस नहीं होती, एरिएशन नहीं होती, तो काफ़ी बार प्लांट्स को प्रॉब्लम होती है। बस इतनी छोटी सी बात का आप ख्याल रखिएगा तो प्लांट आपका इसमें अच्छे से ग्रो करता रहेगा। अब दूसरी मैं अगर आपको बात करूं जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसा कि अब मैं आपको बताया कि अगर मैं जब इसमें लाइटिंग कंडीशन आप ऐसे प्रोवाइड करते हैं, जब सुबह की इसमें सनलाइट पड़े, तो आप ये ज़रूर ध्यान रखिए कि एक तरफ ही सनलाइट ना पड़ती रहे। जैसे कि आप इस फेस पे रखे हो उसे, तो पंद्रह दिन के लिए आप इधर पे रखो, फिर इसको आप राउंड कर दो पॉट को, तो इससे क्या होगा कि आपके ऐसे चारों तरफ से प्लांट्स पे इक्वली सनलाइट मिलती रहेगी, तो आपके हर तरफ से ही इक्वली ग्रोथ करता रहेगा। अगर एक तरफ से मिलती रहेगी तो ये जो गोल्डन कलर सिर्फ एक साइड से बनाएगा, पीछे से ज़्यादा डार्क ग्रीन हो जाएगा या ग्रो नहीं करेगा, तो वो देखने में अच्छा नहीं लगता। तो ये बात का भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट बात आ जाती है दोस्तों, काफ़ी बार क्वेश्चन आता है कि इस प्लांट में पेस्ट वगैरह तो नहीं लगते। वैसे तो इसमें मैंने कोई भी आज तक पेस्ट नहीं देखे हैं। स्पाइडर माइट कई बार दोस्तों अटैक करती है, तो आप उसके लिए क्या कर सकते हैं कि आ, जैसा मैं नीम जो होता है दोस्तों, नीम वाटर को आप थोड़ा सा बॉयल कर लीजिएगा, नीम की पत्तियों को, उसमें थोड़ा सा डिटॉल या हैंड वॉश ऐड करके शावर कर दीजिएगा, तो उससे आराम से जो है ये हट जाएंगी। या तो अब जैसे कि कई बार होता है कि आपको शावरिंग करनी होती है, जैसे मैं आपको कई बार बताता हूँ विंटर्स में, सॉरी माफ़ कीजिएगा, आपको जब बताता हूँ समर्स में, तो आप जब समर्स में स्प्रिंकल करते हैं, ऊपर से वाटरिंग को करते हैं, इसको मिस्टिंग करते हैं, तो उससे क्या होता है प्लांट काफ़ी बार ठंडा हो जाता है कंडीशन, क्योंकि वो ज़रूरी भी है। पर इस प्लांट में आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि आप इसे बार बार जो है इसे धो नहीं सकते हैं, नहला नहीं सकते हैं। तो अगर आप इसको करना है तो आप जब इसमें सनलाइट पड़ रही हो उस वक्त आप इसे अगर करेंगे तो आप इसको अगर पंद्रह दिन में एक बार भी नहलाना चाहते हैं तो कर दीजिए, वैसे तो कोई मैंडेटरी नहीं है। तो अगर आप ऐसे करेंगे तो प्लांट भी ख़राब नहीं होगा और अच्छी तरीके से वो ग्रोथ भी करता रहेगा। आप यहाँ पास देख ही सकते हैं कि मेरे छोटा सा अनमैच्योर प्लांट है, पर इसमें ग्रोथ देखिए कितनी ज़बरदस्त हो रही है। इतनी ग्रोथ हो रही है कि ये जो पॉट के जो दोस्तों ये रिम एरिया होता है इसमें ही प्रॉपर नहीं दिख रहा है कि प्लांट्स के जो मेन स्टेम है वो है कहाँ पे। ये देखिए यहाँ पर पूरी तरीके से ये कवर अप करके रखा हुआ है, तो ये देखने में काफ़ी बुशी दिखता है, तो काफ़ी अच्छा प्लांट है। अगर आपको भी ऐसा लगाना है तो आप ला के लगा सकते हैं, अगर आपके घर पे है तो आप उसकी केयर स्टार्ट कर दीजिए जैसे मैंने आपको वीडियो पे बताया। तो सो दोस्तों आज इस वीडियोस में बस इतना ही। I hope दोस्तों आपकी वीडियो पसंद आई होगी golden cypress के ऊपर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और समझ में आया है कि आपको इस प्लांट की केयर कैसे करनी है, तो आपको पता है वीडियो को कर देना है एक लाइक और कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर के साथ शेयर। और अगर आपने मेरा चैनल पहली बार विजिट किया है और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा ताकि मैं आपको कोई भी प्लांट्स केयर की वीडियोस डालूँ तो आपको लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिल जाए। मैं मिलता हूँ दोस्तों आपको नेक्स्ट वीडियोस पर किसी एक नए प्लांट्स केयर के साथ। तब तक के लिए दोस्तों take care of yourself and good bye, happy gardening.